मैं अनीता का पती हूँ. वह रोज आपका एक वीडियो चलाती है, जिसमें आपका कोई संदेश होता है. आपकी दिमाग में क्या आता है, जिससे आप ग्यान के इन शब्दों को कहते हैं, यह कैसे दिमाग में आता है? इसके लिए कुछ प्रिष्ट भूमी की जरूरत है. ये एक सच्चाई है, कि हमारे पास सबसे विक्सित, नियूरोलोजिकल सिस्टम है, किसी कीडे मकोडे, पक्षी, जानवर, किसी की भी तुलना में. पर हमारी एक मनोवैग्यानिक प्रक्रिया भी है. आपकी मनोवैग्यानिक प्रक्रिया चाहे कुछ भी हो. आपके विचार और भावना हैं. सिर्फ इसलिए खटित हो रही है. क्योंकि आपने खास मातरा में जानकारियां इकठा की हैं, है न? अगर आप सोचते हैं कि वो अच्छी इंसान है, तो एक तरह का विचार, अगर आप सोचते हैं वो अच्छी नहीं है, तो दूसरी तरह का विचार, अरे आपको लगता है कि ये कोई और है, ये सारी जानकारी जो आपने इकठा की है, चाहे वो सही हो या अगलत, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है. जिस तरह की जानकारी आपने इकठा की है, वो आपके विचारों और भावनाओं का धंग निर्धारित करती है, है ना? ये एक बात है, कि अगर आप इंसानों को समझा दें, कि उनकी मनोवैग्यानिक प्रक्रिया पूरी तरह उनका अपना नाटक है, इसका सचाई से कोई लेना देना नहीं है, कैसा है? आपकी मनोवैग्यानिक प्रक्रिया का यहां की सचाई से कोई वास्ता नहीं है, यहां सौ लोग बैठे हो सकते हैं, और हर कोई अपनी अलग मनोवैग्यानिक सिती में हो सकता है, और वो सो अलग-अलग दुनियाओं में हैं, वो इस दुनिया में नहीं है तो मेरा दिमाग खाली है, इसमें कुछ नहीं है तो मैं इसी दुनिया में हूँ क्योंकि मैं सिर्फ इसी दुनिया में हूँ तो मैं हर चीज़ पर ध्यान देता हूँ मेरे दिमाग में कुछ नहीं चलता अगर मैं एक जगा बैट जाओं तो कभी-कभी जब मैं छुटी लेता हूं तो अगर मैं खुद को पांच दिन के लिए बंद कर लूँ तो मेरे मन में एक भी विचार नहीं आता मैं पढ़ता नहीं, टीवी नहीं देखता, लिखता नहीं, मैं कुछ नहीं करता मैं खिड़गी से बाहर भी नहीं देखता मेरे मन में एक भी विचार नहीं आता क्योंकि मनों वैग्यानिक प्रक्रिया सिर्फ एक छोटा सा नाटक है जो बस इसलिए इतना बड़ा हो गया है क्योंकि आपने इस से अपनी पहचान इतनी ज्यादा जोड़ ली है ऐसा होता है, लोग हमेशा मेरे पास आकर कहते हैं सद्गुरु मैं ध्यान करना चाहता हूँ, पर मेरे दिमाग में विचार आते हैं मैं पूछता हूँ, देखिए, मैं आपको दूसरी तरह का ध्यान सिखा दूँगा जिससे आपका गुर्दा, आपका कलेजा, आपका दिल काम करना बंद कर देगा आप सीखना चाहेंगे? नहीं, नहीं, नहीं तो आप सिर्फ अपने दिमाग का ही काम बंद करना चाहते हैं, क्यों? देखिए, जब आप बैठ कर ध्यान करते हैं, तो आपका गुर्दा, कलेजा, दिल, सब काम करते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं है सिर्फ दिमाग के काम करने पर आपको दिक्कत है ऐसा क्यों है? क्योंकि आपकी पहचान अपनी किड़नी के काम से इतनी जुड़ी हुई नहीं है मगर अपनी विचार प्रक्रिया और भावनाओं से आपकी पहचान बुरी तरह जुड़ी है आप उससे इतने जुड़े हुए हैं कि आपको लगता है कि आप खुद वही हैं और इसकी वज़े से जीवन का अनुभव इसके पीछे छुप गया है बताईए पिछले 24 गंटे में ऐसे कितने पल थे जब आपने विचारों से परे जाकर किसी चीज़ को देखा अधिकांट्स लोगों के लिए एक भी पल ऐसा नहीं होता या कुछ लोगों के पास कुछ पल होते हैं मेरे अंदर बस कुछ पल विचार होते हैं बाकी समय तो मैं बस आकाश की तरह बस मौजूद होता हूँ सिर्फ जीवन अगर आप बस क्या आप जीवन है हाँ मुझे ठीक से बताईए कि आप वाकई जीवन है हाँ हाँ आप जीवन है है ना मैं जीवन हूँ इसलिए मेरा एक शरीर है मेरे पास विचार हैं भावनाएं हैं मेरा घर है मेरा ये ये और नजाने कितनी चीज़े हैं सब साजो सामान मगर आप साजो सामान का अनुभव कर रहे हैं क्या आप रोज जीवन का अनुभव कर रहे हैं आप अपने मनो वैज्ञानिक नाटक को जीवन समझने की गलती कर रहे हैं है ना आपका मनो वैज्ञानिक नाटक आपका नाटक है शायद उसका निर्देशन बुरा है पर देखे जब इसका निर्देशन बुरा होता है तो लोग कश्ट उठाते हैं जब उसका निर्देशन अच्छा होता है तो इसका आनंद लेते हैं है ना अलो तो आपका मनोवैग्यानिक नाटक आपका अपना है आप इससे चलने दें, इसमें कुछ गलत नहीं है यह ऐसा है जैसे हमें खेल खेलना शुरू करते हैं हमें टेनिस कोट में है जहां गेंद को मारकर, आपको मज़ा आता है कुछ देर बाद आप रैकेट नीच रगकर चले जाते हैं अभी इस खेल में आप रुक नहीं पा रहे हैं मान लीजिए आपने टेनिस खेलना शुरू किया और आप रुक नहीं पा रहे हैं 24 गंटे तो आप टेनिस से कैसा दुख पाएंगे अभी बस यही हो रहा है आपकी मनोवेज्ञानिक प्रक्रिया बेल अगाम हो गई है वो बस चलती ही जा रही है, चलती ही जा रही है तो इसका आसान हल यह है किसे रोकने की कोशिश न करें क्योंकि आप गुर्दे, जिगर, दिल या किसी और चीज को तो रोकने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, उसमें आपको कोई परिशानी नहीं है, बस आपको दिमाग के काम करने से परिशानी है, क्योंकि उससे आपकी पहचान है, आपने गलती से समझ लिए है कि आपके विचार आ आदा कर पाएंगे? नहीं. ये बस आपकी इकठा की गई जानकारी से ही आ रहा है. आपने जो जानकारियां इकठा की हैं, वो सब अपनी मर्जी से नहीं की हैं. जब आप सडक पर चलते हैं, तो हर चीज जो आप देखते, सुनते, सूंकते, चकते और छूते हैं, वो आपके म संद्रियों से जानते हैं, वो बस आप में समा कर दर्ज होती जा रही हैं. इसमें कुछ भी अच्छा बुरा बतसूरत नहीं है, ये बस जानकारी है. अब आप इसे अपने तरीके से पहचान कर कहते हैं, अरे ये अच्छा है और वो अच्छा बन जाता है. आप कहते हैं, य वो आप नहीं हो सकते, है ना? हलो? मैं इसे अपनी कुरसी कह सकता हूँ, पर अगर मैं कहूं कि ये मैं हूँ, तो आप सोचेंगे कि मैं पागल हो गया हूँ, है ना? फिलाल बस यही हुआ है. जो आप इक अठा करते हैं, आप सोचने लगते हैं कि आप हैं, खोड़ा असान तरीके से समझाता हूँ, हमारा शरीर, ये शरीर क्या आप ऐसे ही पैदा हुए थे? नहीं. आप इतने से आए थे और अब इतने हो गए हैं, ये कैसे हुआ? बस उस भोजन से जो आपने खाया, है ना? या फिर जिस धर्ती पर हम चल रहे हैं, वो भोजन बन गई है और अब के और मेरे जैसे अंगिनत लोग इस धर्ती पर आ चुके हैं, वो भी वो दिमान लोग थे, अब वो कहा हैं? वो सब अब मिट्टी की उपरी परत हैं, ये भी वही बनेगा, आया नहीं, जब तक कि आपके दोस्त आपके वापस जिन्दा हो जाने के डर से आपको बहुत गह जो भोजन में बदल गई है, इस भोजन को खाकर हमने इसे ये शरीर बना लिया, या ये सच है कि ये शरीर भी समय के साथ इकठा किया गया है? अलो? ऐसा है, जो आप इकठा करते हैं, वो आपका हो सकता है, पर क्या वो आप हो सकते हैं? अलो? ज्यादा से ज्यादा आप आप इकठा की गई चीज के अपने होने का दावा कर सकते हैं, मैं भी इस पर भहस नहीं करूँगा, एक दिनाएगा, पर आप ये नहीं कह सकते कि ये मैं हूँ, है न, जो आप इकठा करते हैं, वो कभी आप खुद नहीं हो सकते, अगर ये आपके लिए एक जीता जाकता दिखने लगेंगे, बिना किसी चीज से प्रभावित हुए, बिना किसी चीज से पहचान जोडे, बस जीवन, क्या ये सच है, कि मूल रूप से आप बस एक जीवन हैं, आपने एक शरीर एक अत्रित किया, तो हमने आपको आदमी कहा, फिर आपने अपने अंदर कुछ चीज पून यही है, क्या ऐसा है? अलो? पर दुर्भागि से उस पर ध्यान नहीं दिया जा रहा, आज मैं जो सोच रहा हूँ, वो मेरे जीवित होने से ज्यादा एहम हो गया है, एना? अलो? मेरी छोटी सी भावना मेरे जीवित होने से ज्यादा महत्वपून हो गई है, कुछ समय पहले, टेनेसी में हम एक हेलिकॉप्टर उड़ा रहे थे, वो एक सुंदर गर्म दिन था, तो हमने दर्वाजे खोल दिये, और हम दर्वाजे खोल कर हेलिकॉप्टर उड़ा रहे थे, क्योंकि मौसम अच्छा था, हम उपर गए और अचाना की तेस ठंड लगी, हुआ ये था कि सूरज बादलों के पीछे छिप गया था, इतना ठंडा कि हमारा नियंतरा नहिल गया, हमारे हाथ कंट्रोल पर स्थिर नहीं हो रहे थे, तो हमने नीचे आने का फैसला किया, नीचे आते समय हम यूही चर्चा कर रहे थे, मान लीजे, कल सूरज ना निकले, तो क्या होगा, शायद तीन मेहने में ये होगा, छे मेहने में ये होगा, हम बस अंदाजा लगा रहे थे, फिर वापस आकर मैंने थोड़ा शोद किया, अगर कल सूरज ना निकले, तो अठारा घंटे में इस धर्ती पर जीवन का हर रूप खत्म हो जाएगा, धर्ती की गह सुबह सूरत समय पर निकला, इस बात पर कम से कम तालियां तो बजनी चाहिए, शांदार बात है, वो समय पर निकला है, और प्रित्वी समय पर घूम रही है, आपको नहीं लगता कि ये बढ़िया है, सौर मंडल में कोई दुरगटना नहीं हुई, एक ग्रह दूसरे से नह अपने रास्ते चल रहे हैं, पूरे ब्रहमांड में एक भी दुरगटना नहीं, दुनिया में सब कुछ अच्छा चल रहा है, सृष्टी में, ब्रहमांड में, मगर आपके दिमाग में एक छोटा सा बुरा विचार आता है, और दिन खराब हो जाता है, ब्रहमांड में सब क रिष्टिक हो चुके हैं कि हम कौन हैं, इस ब्रहमांड में ये सौर मंडल कण की तरह है, हाई या नहीं, ये कण जितना है, कल सुभा अगर पूरा सौर मंडल गायब हो जाए, तो कोई ध्यान नहीं देगा, उस कण में पृत्वी एक बहुत छोटा कण है, उस सूक्ष्म हैं, उसमें आप एक बड़े आदमी है, ये एक गंभीर समस्या है, ये आपका मनोव एग्यानिक नाटक है, चीजों को इस हद तक बढ़ा लेना, जहां आपके खयाल में एक छोटा सा बुरा विचार भी आपकी दुनिया खराब कर सकता है, क्योंकि हम अपने विचारों पहचान जोड लेते हैं, बिना ये समझें कि अपनी पसंद के विचार, अपनी पसंद की भावनाएं पैदा करना हमारा विशेश आदिकार है, अगर आप अपनी मर्जी से अपने विचार और अपनी भावनाएं पैदा करेंगे, तो क्या आप किसी इंसान के लिए संभव स सबसे बहतर विचार और सबसे बहतर भावनाएं नहीं पैदा करेंगे, हा या नहीं? फिर आप मानपता के चरम पर काम करेंगे, अभी हमारी अपनी बुद्धि मत्ता हमारे खिलाफ हो गई, हमें किसी बाहरी मदद की जरूरत नहीं है, हम खुद ही खुद को तबाह कर रहे हा या नहीं? बैठे हुए, खडे हुए, गरीब, अमीर, हर तरह का इनसान दुखी है, आप उनसे पूछिए बचपन, बड़ी समस्या, डाइपर की समस्या, छोटा बच्चा, बड़ी समस्या, खूप शैतानी, किशोर आवस्था, हे भगवान, इतनी सारी समस्या हैं, अध समस्या कहीं और नहीं है, समस्या बस ये है, कि हम अपने मनोवैग्यानिक नाटक पर काबूख हो चुके हैं, क्योंकि जीवन का स्तित्वगत नाटक हमारे अनुभव में नहीं है, हमारा मनोवैग्यानिक नाटक सूरज का रास्ता रोकने वाले बादल की तरह है, हम जीवन क का अनुभव नहीं करते. हम सर्फ उन विचारों, भावनाओं, आइडियाओं, पूर्वा ग्रहों और फाल्तु चीजों का अनुभव करते हैं जिने हम पैदा करते हैं. स्रिष्टा के स्रिष्टी में रहने की बजाए. हम अपनी बनाई हुई तुछ स्रिष्टी में रहते हैं, ये एक बड़ी बात है, मैंने कोई रचना नहीं की, इसलिए मैं यहाँ हूँ, इस दुनिया में.